दोस्तों, आज हम एक कप सूजी से बनाएँगे सुपर टेस्टी हेल्दी नाश्ता कि इसके सामने समोसा, कचौड़ी सब भूल जाएँगे और वाकई में बहुत हेल्दी भी है और बहुत जल्दी बन जाता है। तो हल्का फुल्का भूख में आप इसे खाइए। तो चलिए, video पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो hey guys, welcome to my channel, mere YouTube family, आप लोग कैसे हैं? तो यहाँ हम ले रहे हैं एक कप मोटी वाली सूजी। उसके बाद यहाँ पे हम ले लेंगे उसी कप से वन फोर्थ कप बेसन। अगर आप चाहे तो बेसन की जगह आटा भी ले सकते हैं। और यहाँ पे हम ले लेंगे लगभग आधा कप दही। तो दही आप नॉर्मल दही यूज कर सकते हैं एक दो दिन का, थोड़ा हल्का खट्टापन भी रहेगा तो चलेगा। अब इसको हम अच्छे से फेंट लेंगे थोड़ा सा पानी डाल के। और आप लोग कहाँ कहाँ से देख रहे हैं तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और मेरा वीडियो आप लोग को कैसा लगता है तो वो भी बताइएगा। और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, तभी मेरा नया कोई भी वीडियो।
देख पाइएगा।
तो चलिए यहाँ पे जो है हमारा घोल तैयार हो गया है सूजी दही का। तो अभी देख रहे हैं इसका कंसिस्टेंसी कैसा है, इसी तरह का रखना है। और इसको हम आधा घंटा के लिए रख देंगे ढक के, ताकि सूजी दही एब्जॉर्ब हो जाए और एक बढ़िया सा ये घोल रेडी हो जाए। तो देखिए यहाँ जो है आधा घंटा हो चुका है और अभी देखिए हमारा जो है सूजी दही फूल चुका है और ये देखिए कितना गाढ़ा भी हो चुका है। तो चलिए अब इसमें हम डालेंगे अपने हिसाब का वेजिटेबल। तो यहाँ अपने हिसाब से सब्जी ले लें। यहाँ हम प्याज ले लिए हैं, गाजर ले लिए हैं, हरा मिर्च ले लिए हैं, टमाटर ले लिए हैं। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर, थोड़ा सा जीरा पाउडर और थोड़ा सा धनिया पाउडर और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर। बस अब इसको हमें अच्छे से फेंट लेना है, मिक्स कर देना है और बहुत जल्दी बन जाता है ये नाश्ता और इतना टेस्टी लगता है ना, अगर आप रात को भी बनाइए या सुबह नाश्ते में बनाइए तो मज़ा आ जाएगा। यहाँ दे देंगे फ्रेश धनिया का पत्ता, उसके बाद थोड़ा सा मिक्स कर देंगे और उसके बाद इसमें हम डाल देंगे नींबू का रस। अगर आपके पास नींबू नहीं है तो आमचूर पाउडर भी इसको डाल दीजिएगा, ताकि जो नाश्ते में थोड़ा सा खट्टापन आए और टेस्टी टेस्टी एकदम लगे। चलिए यहाँ जो है हमारा अच्छा सा एक घोल तैयार हो चुका है। तो देख रहे हैं घोल ऐसा ही होना चाहिए, ना मोटा ना पतला। चलिए अब यहाँ करेंगे हम पैन गरम, इसमें डाल देंगे घी, चाहे तो आप तेल डाल दीजिए। चलिए यहाँ पर अब हम क्या करेंगे कि पूरा फैला देंगे और तवा को अच्छे से गर्म होने देंगे, पूरा हीट कर लेंगे एकदम। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा बैटर इस तरह से डालेंगे और इस तरह से हम फैलाएंगे। आप अपने अकॉर्डिंग अपने हिसाब से बड़ा छोटा जितना भी बना सकते हैं, जितना बड़ा आपका पैन है उसी हिसाब।
आप इस नाश्ते को बना सकते हैं।
अब इसे हमें क्या करना है, गैस का फ्लेम मीडियम कर देना है और फिर से ये घी को हम इस तरह से फैला लेंगे और मीडियम फ्लेम पे लगभग पाँच मिनट हो चुका है और अब हम इसको पलट देंगे।
और इसी तरह से अलट पलट के, अलट पलट के हम इस नाश्ते को पका लेंगे ताकि अंदर से एकदम पक जाए और खूब अच्छा इसका फ्लेवर आए। तो चलिए यहाँ पर जो अलट पलट के पकाते पकाते लगभग मेरा छः से सात मिनट हो चुका है और ये देखिए एकदम क्रंची क्रिस्पी हो गया है। तो है ना, कितना जल्दी बनने वाला नाश्ता। तो आप इस नाश्ता को ट्राई कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको कैसा लगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे थोड़ा लाइक भी कर दीजिएगा। चलिए यहाँ हमारा नाश्ता बन चुका है और अब हम इसको करेंगे सर्व। तो गाइज़ मैं हम इसके पहले वाले वीडियो में हम चटनी डाले थे धनिया का पत्ता का, तो वो चटनी हम यूज़ कर रहे हैं इसके साथ और सॉस सॉस यूज़ कर रहे हैं। तो बहुत चलिए आप इस तरह से नाश्ता बनाइए और फटाफट कमेंट में बताते जाइएगा कि कैसा बना है। और मेरे हस्बैंड को तो ये नाश्ता बहुत पसंद आया, अब तो वो हर एक से दो दिन होता नहीं है कि उनको यही चाहिए। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Bye bye.